तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका मोहम्मद sabir hussain। ठीक है दोस्तों, और आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं M S H M D sabir hussain। तो दोस्तों, अगर आप लोग मेरे इससे पहले वाले वीडियो देख चुके होंगे तो आप लोगों ने देखा होगा कि हम लोग ने यहाँ तक पढ़ चुका है, जहाँ पर हम लोगों ने स्याही के बूंद डाले थे जल में, ठीक है, और शहद के बूंद। अब हम चलते हैं क्रियाकलाप 1.5 की तरफ। एक गिलास गर्म पानी से और दूसरा ठंडे पानी से भरे गिलास में कॉपर सल्फेट या पोटेशियम परमैंगनेट का एक क्रिस्टल डालें और एक और एक और रख दें, हिलाएं नहीं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर कह रहा है कि एक गिलास हमें पानी लेना है और वो पानी गर्म होना चाहिए, ठीक है, और दूसरा गिलास लेना है, उसमें भी पानी होगा लेकिन वह ठंडा होगा, ठीक है, यानी कि एक गिलास में गर्म पानी और दूसरा गिलास में ठंडा पानी, ठीक है, भर देना है। और गिलास में कॉपर सल्फेट हो या पोटेशियम परमैंगनेट हो, दोनों में से कोई भी हो, उसके एक क्रिस्टल को दोनों में डाल देना है, एक एक क्रिस्टल को, ठीक है, और एक और रख देना है किनारे, जहाँ पर आपके पास जगह हो वहाँ पर रख देना है, हिलाना नहीं है, ठीक है। क्रिस्टल को सतह पर बैठने दें। जो क्रिस्टल हम लोगों ने पानी में डाला था, यानी कि जो गर्म पानी था या जो ठंडा पानी था, उसमें हम लोगों को ने जो डाला था उसको बैठने देना है। गिलास में ठोस क्रिस्टल के ठीक ऊपर क्या दिखाई देता है, यानी कि जो गिलास के ऊपर, गिलास में जो हम लोगों ने क्रिस्टल डाला था वह ठोस होता है, ठीक है, और उस ठोस क्रिस्टल के ठीक ऊपर हमें क्या दिखता है उसके बारे में बताना है हमें। समय बीतने पर क्या होता है, इससे ठोस और द्रव के कणों के बारे में क्या पता चलता है, क्या तापमान के साथ मिश्रित होने की दर बदलती है, क्यों और कैसे। तो हमें बताना है दोस्तों कि उस क्रिस्टल के ऊपर क्या होता है और समय बीतने पर फिर क्या होता है, और इससे ठोस और द्रव के कणों के बारे में क्या पता चलता है।
और तापमान के भी बारे में पता करना है कि क्या जिस वक्त हम लोगों ने डाला था गर्म पानी में तो क्या वो अभी तक गर्म पानी है? जिसको हम लोगों ने ठंडे पानी में डाला था तो क्या वो अभी भी ठंडा है? इससे तापमान का भी हमें मालूम चल जाएगा कि क्या तापमान बदल रहा या नहीं बदल रहा, ठीक है दोस्तों? तो मैंने यह क्रियाकलाप नहीं किया है या मैंने देखा भी नहीं है, सो मैं इसके बारे में पूरी तरह से आपको जानकारी नहीं दे सकता। अब हम चलते हैं आगे की ओर, किताब ही हमें बताएगा कि आखिर क्या होता है इसमें। तो 1.3, 1.4 और 1.5 से हम निम्नलिखित निष्कर्ष निकाल सकते हैं। तो वो क्या है देखते हैं। पदार्थ के कण निरंतर गतिशील होते हैं। जी जी हाँ दोस्तों, हम लोगों ने पहले ही पढ़ा था पहले वाले वीडियो में कि जो पदार्थ के कण होते हैं वह निरंतर गतिशील होते हैं, यानी चलते फिरते रहते हैं, गति करते रहते हैं, अर्थात उनमें गतिज ऊर्जा होती है। यस दोस्तों, अगर वह गति करता है तो यानी कि उसके अंदर गतिज ऊर्जा है, क्योंकि किसी भी कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है और गति भी करने के लिए हमें ऊर्जा की आवश्यकता होती है, जिस कारण हम उसे कह सकते हैं गतिज ऊर्जा। तापमान बढ़ने से कणों की गति तेज हो जाती है। ठीक है दोस्तों, जो तापमान हम अगर बढ़ाते हैं तो पदार्थ में जो कण होते हैं वह धीरे धीरे तेजी गति से तेज गति से चलने लगते हैं। ठीक है, वो ज़्यादा गतिशील हो जाते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि तापमान बढ़ने से कणों की गतिज ऊर्जा भी बढ़ जाती है। तो जब वह गति ज़्यादा करेगा दोस्तों तो उसका ऊर्जा भी, उसके लिए ऊर्जा भी तो ज़्यादा चाहिए, यानी कि उसका ऊर्जा ज़्यादा मिल रहा है उसे, तभी तो वह ज़्यादा यानी कि गतिशील हो रहा। सो हम इस तरह से कह सकते हैं कि इसकी जो गतिज ऊर्जा है वह भी बढ़ रही है। उपरोक्त तीनों क्रियाकलाप में हमने देखा कि पदार्थ के कण अपने आप ही एक दूसरे के साथ अंतर्मिश्रित हो जाते हैं। ठीक है दोस्तों, सही बात कह रहा, क्योंकि हम लोगों ने तो केवल पानी में चीनी डाला था, पानी में नमक डाला था, पानी में स्याही डाला था, उसे मिलाने की बात नहीं कही गई है, यानी कि हम लोगों ने उसे मिलाया नहीं था, वह खुद पर खुद घुल गया, खुद पर खुद उसमें मिल गया। तो इससे क्या होता है कि हमें मालूम चलता है कि जो दोनों पदार्थ थे उनके जो कण हैं वो आपस में एक दूसरे को खींच रहे थे, तभी तो वो मिल गए। ठीक है, तो हमने देखा कि पदार्थ के कण अपने आप ही एक दूसरे के साथ अंतः मिश्रित हो जाते हैं। ऐसे कणों के रिक्त स्थानों में समावेश के कारण होता है, यानी कि जो रिक्त स्थान होते हैं पदार्थ के कणों के बीच, उसमें समावेश के कारण होता है। दो विभिन्न पदार्थों के कणों का स्वतः मिलना ही विसरण कहलाता है। और जब ये दो पदार्थ आपस में खुद पर खुद मिल जाते हैं, स्वयं स्वयं मिल जाते हैं, उसे मिलाया नहीं जाता, वह खुद पर खुद मिल जाते हैं, तो इसे हम विसरण कहते हैं। ठीक है दोस्तों, यह एक अच्छा क्वेश्चन है कि विसरण किसे कहते हैं। तो इसको हम लोग यहाँ से नोट कर सकते हैं कि दो विभिन्न पदार्थ के कणों का स्वतः मिलना ही विसरण कहलाता है। ठीक है दोस्तों, उम्मीद है कि आपको अच्छा लगेगा और आपका यह काम भी आएगा। ठीक है दोस्तों, तो आप इसे नोट जरूर कर लीजिएगा कि विसरण कहलाता क्या है। हमें यह भी पता चलता है कि गर्म करने पर विसरण तेज हो जाता है। ऐसा क्यों होता है? विसरण तेज हो जाता है दोस्तों, यानी कि अभी हम लोगों ने, अभी तुरंत हम लोगों ने पढ़ा कुछ समय पहले कि जो गतिज ऊर्जा है, यानी कि जो गतिज ऊर्जा है वह बढ़ जाता है जब हम लोग तापमान ज़्यादा करते हैं। जब गतिज ऊर्जा बढ़ेगी तो उनके बीच गति होगा ज़्यादा, आकर्षण होगा ज़्यादा, तो वह कार्य भी तेज़ी से करेंगे। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जब वो आपस में मिलेंगे तो वो भी तेज़ी से करेंगे। तो हम जब वो आपस में मिलेंगे तो आपस में मिलना ही विसरण कहलाता है। अर्थात हम कह सकते हैं कि विसरण तेज हो जाएगा जब हम उसका तापमान ज़्यादा करें। तो अब हम चलते हैं दूसरी साइड, क्योंकि पहली साइड को हम लोगों ने पढ़ लिया, समझ लिया, और मैं अपनी तरफ से पूरी तरह से प्रयास करता हूं दोस्तों ताकि आप लोग समझ सकें आसानी से। और अगर फिर भी ना समझ पाए तो प्लीज़ हमें कमेंट कीजिएगा, मैं अपनी तरफ से और कोशिश करने की और कोशिश करूँगा। तो अब चलते हैं, हम लोग दूसरी साइड आ चुके हैं, तो देखते हैं क्या होता है। तो पदार्थ के कण एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। हाँ, तो हम लोगों ने इसे थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि जो पदार्थ के कण हैं एक दूसरे को आकर्षित करते हैं। तो इसको अब हम लोग क्रियाकलाप 1.6 में, यानी कि कर क्रियाकलाप से अब हम लोग जानेंगे कि कैसे। तो इस खेल को एक मैदान में खेलें, आगे बताए गए ढंग से चार समूह बनाकर मानव श्रृंखला बनाएं। यानी कि दोस्तों यह एक खेल के द्वारा हमें बताया जा रहा है, यह जो क्रियाकलाप है यह खेल है, ठीक है। और इसके द्वारा हमें बताया जा रहा है कि जो आकर्षण बल है, यानी आकर्षित होते हैं पदार्थ के कण एक दूसरे को कैसे।
तो हमें एक खेल के मैदान में पाँच पाँच आदमी की, यानी कि यहाँ पर पिक्चर दिया हुआ है इसलिए मैं पाँच कह रहा हूँ, ऐसे इसमें नहीं लिखा हुआ है, तो मैं बोलूँगा कि पाँच पाँच आदमी के चार समूह बनाना है, ठीक है, और मानव श्रृंखला बनाना है। जो पहला समूह है वह ईद मिशमी नर्तकों की तरह एक दूसरे को पीछे से कसकर पकड़ लेंगे। जिस तरह से यह पिक्चर आप लोग देख सकते हैं, यह कितनी कसकर एक दूसरे को पकड़े हुए हैं, ठीक इसी तरह से पकड़ रखना है पहले समूह के जो होते हैं मानव श्रृंखला, ठीक है। अब दूसरी मानव श्रृंखला की ओर चलते हैं। तो दूसरा समूह का जो मानव श्रृंखला है वह हाथ पकड़कर मानव श्रृंखला बनेगा, ठीक है। और जो तीसरा समूह है वह केवल उंगली के सिरे से छूकर एक श्रृंखला बनाना होगा, ठीक है। यहाँ तक आपको समझ में आता होगा, यानी कि एक को इतना कस के पकड़कर, दूसरा हाथ केवल पकड़कर और तीसरा केवल उंगली से छुआ कर, ठीक है। और जो चौथा समूह है वह मानव श्रृंखला नहीं बनेगा, बल्कि वह मानव श्रृंखला को तोड़ने का काम करेगा, ठीक है। वह जो मानव श्रृंखला है उसको तोड़ने की कोशिश करेगा। तो किस समूह को तोड़ना आसान था और क्यों? यदि हम प्रत्येक विद्यार्थी को पदार्थ का एक कण माने तो किस समूह में कणों ने एक दूसरे को सबसे अधिक बल से पकड़ रखा था? तो अब ये पूछ रहा है दोस्तों कि तीन समूह तो बने थे, जिसमें जिसमें चौथा समूह जो है वह उसे तोड़ने का काम कर रहा था। तो यह क्वेश्चन करता है कि जो चौथा समूह है तोड़ने वाला, वह किसको सबसे आसानी से तोड़ सकता है? तो हम सभी को मालूम है कि जो उंगली छू कर रखे हुए थे, यानी कि जो उंगली छू कर मानव श्रृंखला बनाई गई थी, उसको हम लोग आसानी से तोड़ सकते हैं। फिर उसके बाद कहा जा रहा है कि यदि हम प्रत्येक विद्यार्थी को, यानी कि जो भी हमारे समूह में आदमी हैं, विद्यार्थी हैं, दोस्त हैं, अगर हम उसको पदार्थ का एक कण मान लेते हैं तो यह एक दूसरे से किस तरह से पकड़ रखे हैं और ये जो कण है सबसे अधिक कौन सा जो बल है, सबसे अधिक जो बल किस कण में है, किस समूह में है, ठीक है। तो हम लोग देख सकते हैं जो नर्तकों वाला जो था श्रृंखला, मानव श्रृंखला, वो सबसे ज़्यादा ताकतवर है। अर्थात हम कह सकते हैं कि यह जो तीसरा समूह है उसमें कणों ने एक दूसरे से सबसे अधिक बल से पकड़ रखा था, ठीक है। अब आता है क्रियाकलाप 1.7, जिसमें हमें पढ़ना है और जानना है कि एक लोहे की कील है, एक चौक का टुकड़ा है और एक रबड़ बैंड लेना है, ठीक है।
और दूसरा पॉइंट है कि इन पर हथौड़ा मारकर, काट कर या खींच कर उसे भंगुर करने का प्रयास करना है, ठीक है। यानी कि उसे हमें ख़राब करना है, तोड़ना है, फाड़ना है, यानी ऐसा करना है कि वह ख़राब हो जाए, हमारे काम में ना आ पाए, ठीक है। इन तीनों में से किसके कण अधिक बल से एक दूसरे से जुटे हुए हैं? तो हम सभी जानते हैं दोस्तों कि ये सब जो, जो भी थे, यानी कि चौक था जो, या कील था, या रबड़ बैंड था, ये सब पदार्थ हैं। तो पदार्थ तो कण के बने होते हैं। तो यह क्वेश्चन कर दिया कि कौन सा पदार्थ है जिसके कण एक दूसरे से बहुत ही मजबूती से जुटे हुए हैं, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं कि जो कील है उसके जो कण हैं वो बहुत ही मजबूती से जुटे हुए हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो ये क्रियाकलाप थी वो वहीं पर समाप्त हो गई। सो हम कह सकते हैं कि जो हमारे वीडियो है वो अभी यहाँ पर समाप्त हो गया, क्योंकि हम लोगों को तीसरा पेज पढ़ना था, जहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारा तीसरा पेज ही है जिसे हम लोगों ने पढ़ लिया। तो चलिए दोस्तों, हम लोग इस वीडियो को यहीं पर छोड़ते हैं और इससे आगे वीडियो आने वाले का इंतज़ार करते हैं, और मैं भी कोशिश करूँगा कि आगे वाली वीडियो जल्द से जल्द बनाऊँ। सो प्लीज़ अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। So thank you.